Nilanjan News में आपका स्वागत है। हम रखते हैं हर खबर पर नजर और देते हैं आपको पूर्ण, नवीनतम और विश्वसनीय खबर। प्रधानमंत्री Nerendra Modi ने 2014 से अब तक देश को चार बार संबोधित किया है। उनसे पहले तेरह प्रधानमंत्री लाल किले से देश की जनता को संबोधित कर चुके हैं, जिनमें से इन छह प्रधानमंत्रियों को एक या दो बार ही संबोधन का अवसर मिला था। लाल बहादुर शास्त्री। देश के दूसरे प्रधानमंत्री श्री लाल बहादुर शास्त्री ने दो बार लाल किले से देश को संबोधित किया। वो 9 जून 1964 से 11 जून 1966 तक देश के प्रधानमंत्री रहे। मोरारजी देसाई। वहीं मोरारजी देसाई 24 मार्च 1977 से 28 जुलाई उन्नीस सौ उनासी तक देश के प्रधानमंत्री रहे और उन्होंने भी दो बार देश के नाम संदेश दिया। चौधरी चरण सिंह। जबकि 28 जुलाई उन्नीस सौ उनासी से 14 जून 1980 तक देश के प्रधानमंत्री पद पर आसीन रहे चरण सिंह जी ने एक ही बार लाल किले से अपना भाषण दिया। वीरेंद्र प्रताप सिंह। वीपी सिंह के नाम से ज्यादा चर्चित रहे वीरेंद्र प्रताप सिंह ने 2 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी से 10 नवंबर 1990 तक प्रधानमंत्री पद संभाला और एक बार लाल किले से अपना भाषण दिया। एच डी देवगौड़ा। 1 जून 1996 से लेकर 21 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तानवे तक देश के प्रधानमंत्री रहे एच डी देवगौड़ा ने भी एक ही बार लाल किले से देश की जनता को संबोधित किया। इंद्र कुमार गुजराल। प्रधानमंत्री के तौर पर 21 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तानवे से 19 मार्च उन्नीस सौ अट्ठानवे तक पद पर रहे इंद्र कुमार गुजराल को भी एक ही बार ऐसा अवसर मिला। इन्हीं के बीच ऐसे दो प्रधानमंत्री हैं जिनको एक बार भी ये मौका नहीं मिला। गुलजारी लाल नंदा। दो बार देश के कार्यवाहक प्रधानमंत्री का पद संभाल चुके गुलजारी लाल नंदा को कभी भी स्वतंत्रता दिवस पर लाल किले से देश को संबोधित करने का मौका नहीं मिला। पहली बार प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के देहांत के बाद नंदा ने 27 मई 1964 को पीएम का पद ग्रहण किया, मगर 15 अगस्त से पूर्व 9 जून 1964 को उन्होंने नए प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री के आने पर पद छोड़ दिया था। दूसरी बार वो 11 से 24 जनवरी 1966 के दौरान प्रधानमंत्री के पद पर रहे और इंदिरा गांधी के प्रधानमंत्री बनते ही पद से हट गए। चंद्रशेखर सिंह। 10 नवंबर 1990 से लेकर 21 जून उन्नीस सौ इक्यानवे तक प्रधानमंत्री रहे चंद्रशेखर को भी देश को संबोधित करने का अवसर नहीं मिला था।